बेंटिंग की सीरीज में हमें कई सारे ओसम, पॉपिलर एंड पाउरफुल बेंज देखने को मिले हैं जैसे मैड बेंड, बैड बेंड, नेगा बेंड, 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 और टाइम वेस्ट किये इस awesome सी वीडियो को start कर लेते हैं अब इस नम और फिफ पर आता है ब्लांट बेन अब मैं यह बिल्कुल भी नहीं कह सकता कि प्लांट बेन बहुती जादा पॉफुल है या फिर प्लांट बेन काफी जादा पॉपिलर है बठाँ plant band के पस एक ultimitrix थी जो की हमारे band की ultimitrix थी अब plant band ने band की ultimitrix को चुरा कर अपने हाथों में पहन लिया था और उस ultimitrix की help से plant band भी किसी भी alien में transform हो सकता था जो की plant band को थोड़ा जादा powerful बना रही थी अपने normal form से अब plant band की जो सबसे बड़ी weakness थी वो थी peanuts अब अगर plant band फिर peanuts डाले जादे थे तो plant band एक type से जल जाता था और यहाई plant band की सबसे बड़ी weakness थी अब अगर हम बात करें plant band के appearance की तो plant band का appearance बैंटन की series में सिर्फ एक ही बार हुआ है और वो भी बैंटन ultimate alien series के दे बिग स्टोरी एपिसोड में plant band का first appearance हुआ था यहीं appearance plant band का first and last appearance बन गया क्योंकि इस एपिसोड के बाद plant band हमें बैंटन की series में कभी भी देखने को नहीं मिला तो अब इस लिस में नमबर फोर्ट पर आता है elf band अब इस एपिसोड में हुआ कुछ ऐसा था कि वहाँ पर काफी ज्यादा गर्में पड़ रही थी और इसी बीच grandpa mix की dust bucket खराब हो जाती है जिसके बाद grandpa mix को एक ऐसी जगह दिखती है जहां पर काफी ज्यादा बर्फ और काफी ज्यादा ठंडी रहती है और यह देखकर Gwen और Ben को काफी ज्यादा अच्छा लगता है और वहाँ पर Gwen और Ben खिलने लग जाते हैं बट उस जगह पर एक श्राप था कि अगर वहाँ पर कोई भी आएगा तो वो धीरे-दीरे elf बनने लग जाएगा और इस इस श्राप की वज़ा से Ben और Gwen भी दीरे-दीरे elf बनने लग गए थे बट लास्ट में Ben ने उस जगह से इस श्राप को खतम कर दिया और Ben और Gwen वापस से नॉर्मल हो गा है तो elf Ben का एपीरियंस हमें Benton की सीरीज में सिर्फ एक ही बार हुआ और वो भी Benton क्लासिक के Merry Christmas एपिसोड में elf Ben का First and Last Appearance हुआ क्योंकि इस एपिसोड के बाद elf Ben हमें Benton की सीरीज में कभी भी देखने को नहीं मिला सो अब इस लिस में नमबर 3 पर आता है Mirror Ben अब Mirror Ben भी बहुती ज़दा Powerful या फिर बहुती ज़दा Popular Ben नहीं है बट हां Mirror Ben के पस उसकी खुद की एक ओमने ट्रिक्स है जिससे Mirror Ben किसी भी एलियन में Transform हो सकता है अब इस एपिसोड में हुआ कुछ ऐसा था कि Ben, Rok, Charm, Kaster और Hobart एक ऐसे Mirror के सामने आ जाते है जिनसे जो उनकी Mirror में Shadow होती है यानि कि Mirror में जोनकी Reflection होती है उसमें खुद की एक लाइफ आ जाती है और फिर वो Ben, Rok, Charm, Kaster और Hobart से Fight करने लग जाते है बट जो उनकी Reflection होती है वो काज की तरह ही वीक होती है जिससे Ben, Rok, Charm, Kaster और Hobart अपनी अपनी Reflection को Defeat कर पाते हैं अब अगर हम बात करें Mirror Ben के Appearance की तो Mirror Ben का Appearance, Ben 10 की सीरीज में सिर्फ एक ही बाद हुआ है वो भी Ben 10 Omniverse सीरीज के I'm Sure Charmed एपिसोड में Mirror Ben का First and Last Appearance हुआ था क्योंकि I'm Sure Charmed एपिसोड के बाद Mirror Ben हमें Ben 10 की सीरीज में कभी भी देखने को नहीं मिला तो अब इसमें नमर सेकेंड पर आता है Ultra Ben अब Ultra Ben बहुत ही जादा Powerful और काफी जादा पॉपिलर भी है Ben 10 Friends Ultra Ben को काफी जादा पसंच करते हैं अब इस एपिसोड में हुआ कुछ ऐसा था कि Forever Nights Ben को पकड़ लेते हैं और वो Ben को काफी अजीब अजीब सपने दिखाने लग जाते हैं ताकि वो Ben की Omnitrix ले लें बट ऐसा कुछ नहीं होता है Ben Last में समझ जाता है यह बस Ben का सपना है और वो यह भी समझ जाता है कि वो अपने सपने को कैसे कंट्रोल करें जिसके बाद Ben अपने सपने को कंट्रोल करता है और फिर वो खुद को एक Ultra Ben में ट्रांस्पॉर्म कर लेता है और Ultra Ben यानि कि हमारा Ben, Grandpa Max और Gwen को भी कुछ पावर्स दे देता है जिसके बाद Ultra Ben Forever Nights को बुरी तरीके से डिफीट कर देता है अब अगर हम बात करें Ultra Ben के Appearance की तो Ultra Ben का Appearance, Benton की सीरीज में सिर्फ एक ही बार हुआ है और वो भी Benton Classic सीरीज के The Perfect Day एपिसोड में अल्टरा बेन का First and Last Appearance हुआ क्योंकि Ultra Ben इस एपिसोड के बाद हमें Benton की सीरीज में कभी भी देखने को नहीं मिला अब इस लिस में No.1 पर आते है Sumo Slammer Ben या कहें तो Slammer Ben अब आप इस Ben को कुछ भी कह सकते हो वैसे इस एपिसोड में होता कुछ ऐसा है कि Ben Upgrade में Transform होकर गेम में कुछ गड़बड़ी कर देता है जिसके बाद Ben और Gwen सीधा गेम के अंदर चले जाते हैं उसी गेम में Ben और Gwen को उनका खुद का एक न्यू फर्म मिलता है जो की काफी जादा अच्छा लगता है अब आप ही देखो Ben यहाँ पर कितना जादा स्टैलिश लग रहा है अब सही बताऊं तो ये वाला फर्म में इरको Ben का सबसे बेस्ट फर्म लगता है इसी वज़े से इस लिस्ट में नंबर फर्स पर मैंने सुमो स्लामर बैन या कहें तो स्लामर बैन को पिक किया है अब अगर हम बात करें सुमो स्लामर या कहें तो स्लामर बैन के एपीरियंस की तो इस बैन का एपीरियंस Ben टन की सीरीज में सिर्फ एक ही बार हुआ है वो भी Benton Classic Series के Game Over Episode में Sumo Slammer Ben का First Appearance हुआ था और यहीं Appearance Sumo Slammer Ben के लिए Last Appearance भी था क्योंकि इस Episode के बाद Sumo Slammer हमें अब तक कभी भी देखने को नहीं मिला है So यहीं थे Benz के Top 5 Best Forms I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज गाइस अब इस वीडियो को लाइक करके अपने जैसे Benz & Fans के पास शेयर कर दीजेगा तो मिलते हैं फिर किसी न्यू और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए Goodbye and Take Care